अस्सलाम वालेकुम, welcome to paradise kitchen. आज मैं आपके साथ Homemade Chyawanprash की रेसिपी शेयर करूंगी। chyawanprash हमारी इम्यूनिटी को तो बढ़ाता ही है, साथ ही ये कफ के रोग जैसे सर्दी, ज़ुकाम, खांसी, अस्थमा में भी फ़ायदेमंद होता है। विटामिन सी का ख़जाना तो है ही, साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो एजिंग के प्रोसेस को स्लो करता है और स्किन और बालों के लिए भी फ़ायदेमंद है। शायद ही कोई ऐसा रोग हो जिसमें chyawanprash काम ना करता हो। chyawanprash सेहत के लिए गुणकारी तो है ही, लेकिन इसका सेहत में फ़ायदा तभी है जब ये आयुर्वेदिक फार्मूले से बनाया गया हो, ना कि अपने हिसाब से, अपने फार्मूले से। वैसे तो chyawanprash मार्केट में आसानी से मिल जाता है, लेकिन इसे घर में भी बनाना मुश्किल नहीं है। लेकिन मार्केट में ज़्यादातर जो chyawanprash मिलते हैं उसमें वो पोषक तत्व नहीं होते जिसके लिए आप chyawanprash खाते हैं। इसमें चार बेसिक चीज़ें हैं। पहला आंवला, दूसरा गुड़, तीसरा घी और चौथा शहद। और सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो हैं जड़ी बूटियाँ। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो वन टाइम सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि ऐसी ही नॉलेजेबल रेसिपीज़ आपको मिलती रहें। तो चलिए सबसे पहले इसके INGRIDIENT देख लेते हैं। इसके लिए हमने कुछ जड़ी बूटियाँ ली हैं जो पंसारी की दुकान पर आसानी से मिल जाती है। इसके लिए हमने लिया है एक किलो आंवला और एक किलो गुड़। जड़ी बूटियों में 10 ग्राम मुलेठी, 10 ग्राम satavar, 10 ग्राम giloy, 10 ग्राम ashvgandha, 10 ग्राम safed Chandan, 10 ग्राम अकरकरा, पुनर्नवा 10 ग्राम, नागरमोथा 10 ग्राम। इसके अलावा छोटी हर 10 ग्राम, सफ़ेद मूसली 10 ग्राम, पीपर, जीवक और सौंठ 10-10 ग्राम, 24 से 25 छोटी इलायची, 24 से 25 लौंग, 4 से 5 तेज़पत्ता, 2 से 3 स्टिक दालचीनी, केसर और एक जायफल। इसके अलावा मीठा नीम यानी कि कढ़ी पत्ता और तुलसी, दोनों को मैंने छाया में सुखा लिया है। अगर आप फ्रेश डालना चाहें तो फ्रेश ले लें। मुनक्का, खजूर, पिस्ता, अखरोट और बादाम लेंगे। ड्राई फ्रूट बिल्कुल ऑप्शनल है। मैंने chyawanprash का टेस्ट बढ़ाने के लिए ड्राई फ्रूट डाला है ताकि बच्चे भी खा लें। आप नहीं डालना चाहते स्किप कर दें।
लेकिन खजूर और मुनक्का ज़रूर डालिएगा। इसके अलावा शहद और देसी घी लेंगे। आंवले को हम प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसमें एक कप पानी डालेंगे। कुकर की लीड लगा देंगे और हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद फ्लेम को लो कर देंगे और तीन से चार मिनट पकने देंगे। इधर हम सारी जड़ी बूटियों को पानी में डालकर जल्दी जल्दी धो लेंगे और फ़ौरन पानी से निकाल लेंगे ताकि जड़ी बूटियाँ पानी ना सोखने पाएँ, सिर्फ ऊपर की धूल साफ़ हो जाए। इसको हम एक छन्ने में रख देंगे और धूप में सुखा लेंगे। हाथ में ग्लव्स ज़रूर पहन लीजिएगा क्योंकि ये हाथ में लग सकता है। आप चाहें तो बिन धोए बना लें, लेकिन घर में बनाने का यही तो फ़ायदा है कि हम इसे साफ़ सुथरे हाइजीनिक तरीके से बनाते हैं। कुकर का प्रेशर निकल चुका है। अब हम आंवले को चेक कर लेते हैं। आंवला गल चुका है। सारे आंवले को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप चाहें तो आंवले को ठंडा होने दें या गरम ही गरम बीज निकाल दें। तो हम आंवले से सारे बीज निकाल कर उसकी कलियां अलग कर लेंगे। तो इस तरह हमने सारे बीज निकाल कर आंवले की कलियां अलग कर ली हैं। अब इसको एक साइड में रखते हैं। सारी जड़ी बूटियों को हमने तेज़ धूप में सुखा लिया था। अब इसको खरल में कूट लेंगे, क्योंकि अगर डायरेक्ट जार में डालेंगे तो जार ख़राब हो सकता है। अच्छे से कूटने के बाद जार में डालकर फाइन पाउडर बना लेंगे। पाउडर बनाने के बाद एक छन्ने से छान लेंगे और ऊपर से रेशा और छिलका हटा देंगे। अब इधर हम आंवले की कलियों को ग्राइंडर जार में डालेंगे और उसका फाइन पेस्ट बना लेंगे। आंवला बॉयल करने के बाद जो पानी बच गया था उसी पानी को जार में डालकर पेस्ट बनाएंगे। पेस्ट बनाने के बाद उसको एक छन्ने में डालकर छान लेंगे ताकि कोई लम्स ना रहे। तो इस तरह हाथों की मदद से चलाते हुए छान लेंगे। तो इस तरह सारे पेस्ट को छान लेंगे। और इसके रेशे को निचोड़ कर हटा देंगे।
तो इस तरह हमारा स्मूथ सा बिना लम्स का पेस्ट तैयार है। खजूर और मुनक्के को भी हमने उसी जार में डालकर पेस्ट बना लिया था, जिसमें हमने आंवले को पीसा था। अब इसी छन्ने से इसको भी छान लेंगे। तो इसको भी हमने छान लिया है। अच्छी तरह से छानने के बाद रेशा और छिलका हटा देंगे। तो खजूर और मुनक्के का भी विदाउट लम्स पेस्ट रेडी है। तो इस तरह हमने सारी चीज़ें प्रिपेयर कर ली है। अब इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लोहे की एक बड़ी कढ़ाई ली है और इसमें करीब 200 ग्राम देसी घी डालेंगे। chyawanprash गाय के घी में सबसे बेस्ट होता है, लेकिन अगर आपके पास गाय का घी ना हो तो तिल के तेल में भी बना सकते हैं, या आधा तिल का तेल ले लें और आधा घी ले लें। घी को कढ़ाई में चारों तरफ फैला देंगे और गर्म होने देंगे। अब जो हमने आंवले का पल्प तैयार किया हुआ है वो घी में डालेंगे और गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। पेस्ट को बराबर चलाते हुए पकाएंगे। chyawanprash अक्सर लोग नॉन स्टिक पैन या एल्युमिनियम की कढ़ाई में बनाते हैं, लेकिन इसका जो असल फ़ायदा है वो लोहे की कढ़ाई में ही बनाने में है, किसी और पैन में बनाने में नहीं है। तो कोशिश करें कि लोहे की कढ़ाई ही लें। तो आप देख सकते हैं लोहे की कढ़ाई के साथ मिलकर आंवले का कलर ब्लैकिश होने लगा है। तो पल्प को हाई फ्लेम पर कंटिन्यूअस चलाते हुए हमने पकाया है और अब ये सूखने लगा है। अब यहाँ पर हम गुड़ ऐड कर देंगे। गुड़ को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया था ताकि जल्दी और आसानी से मेल्ट हो जाए। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फ्लेम को मीडियम कर देंगे। chyawanprash में शक्कर का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना कीजिएगा। अगर आप शक्कर का इस्तेमाल करेंगे गुड़ की जगह तो वो फ़ायदे के बजाय नुकसान कर देगा, क्योंकि शक्कर वैसे ही बहुत नुकसानदेह होती है। गुड़ पूरी तरह से मेल्ट हो चुका है। इसको हमने मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाया है। अब इसमें मुनक्का और खजूर के पेस्ट को ऐड कर देंगे। इसको भी मीडियम फ्लेम पर कंटिन्यूअस चलाते हुए पकाएंगे। इसको हम बराबर इसलिए चला रहे हैं ताकि ये तली में ना चिपके। अब ये काफ़ी छिटकने लगा है तो इसको एक तरफ से ढक देंगे और हाथों को बचाते हुए चलाएंगे।
आप यहाँ पर चाहें तो हाथों में ग्लव्स डाल लें ताकि हाथ पे गर्म छींटे ना पड़े। अब यहाँ पर हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और जड़ी बूटियों का जो हमने पाउडर बनाया हुआ है वो ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और हल्के हल्के से चम्मच चलाएंगे क्योंकि ये उड़ता बहुत है। फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे। आप चाहें तो जड़ी बूटियों के पाउडर को थोड़ा-थोड़ा करके डाल लें या एक साथ डालें, लेकिन यहाँ पर बहुत कॉन्शियस होकर चलाएंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट का जो हमने पाउडर बनाया हुआ है वो ऐड कर देंगे। ये बिल्कुल भी ऑप्शनल है, इसका मकसद सिर्फ टेस्ट को बढ़ाना है ताकि बच्चे भी खा लें, क्योंकि बच्चे chyawanprash खाते नहीं हैं, इसलिए हमने ड्राई फ्रूट डाला है। आप चाहें तो स्किप कर दें। फिर घर में बनाने का एक फ़ायदा तो ये भी है कि इसे आप बहुत ही साफ़ सुथरे हाइजीनिक तरीके से बनाते हैं और आप पूरी तरह सेटिस्फाइड होते हैं कि आपने इसमें क्या डाला है, वरना मार्केट में हर ब्रांड का chyawanprash मिलता है। chyawanprash जो हम घर में बनाते हैं उसमें चीनी का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करते। अब हम इसमें जो गरम मसाले, लौंग, इलायची, जायफल, तेज़पत्ता, दालचीनी का जो पाउडर बनाया हुआ है वो ऐड कर देंगे। आहिस्ता आहिस्ता चलाएंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे और पाउडर के बिल्कुल मिक्स हो जाने तक पकाएंगे। अब इसमें केसर के कुछ धागे डालेंगे। अगर आपके पास हो तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। इसको भी मिक्स कर देंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा chyawanprash अपनी परफेक्ट कंसिस्टेंसी पर आ गया है। इसका टेक्सचर स्टिकी जैसा हो गया है, इसका मतलब chyawanprash रेडी है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और सबसे लास्ट में जब chyawanprash ठंडा हो जाए तो शहद ऐड कर देंगे। ये बात ध्यान देने की है कि गरम में शहद नहीं मिलाना है, जब तक कि chyawanprash पूरी तरह से ठंडा ना हो जाए। अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि chyawanprash के ऊपर शहद की एक अच्छी सी कोटिंग हो जाए। तो देखा आपने कितनी आसानी से हमने chyawanprash बना लिया, और वो भी बहुत कम कीमत पर। ड्राई फ्रूट को अगर छोड़ दें तो कोई भी चीज़ कॉस्टली नहीं है। जड़ी बूटियां भी बहुत सस्ती मिलती हैं। गुड़ आंवला भी सीज़न में बहुत सस्ता हो जाता है। तो जब घर में आसानी के साथ कम कॉस्ट पर chyawanprash बना सकते हैं तो मार्केट के महंगे chyawanprash का क्या मतलब। और यकीन मानिए, हज़ारों रुपए खर्च करके भी आप इतना अच्छा और हाइजीनिक तरीके से बनाया हुआ chyawanprash नहीं पा सकते, और वो भी इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में। तो जिस जार में आपको chyawanprash रखना हो उसे पहले गर्म पानी से धोकर धूप में सुखा लें ताकि जार में किसी तरह की कोई स्मेल ना हो। दो से तीन महीना रूम टेम्परेचर पर रखने के बाद फ्रिज में रख देंगे, क्योंकि हमने इसमें कोई प्रिजर्वेटिव नहीं डाला है। निकालने के लिए हमेशा सूखे चम्मच का इस्तेमाल करें।
तो आप अपने दिन की शुरुआत एक चम्मच chyawanprash के साथ कीजिए। आप इसे दूध या पानी के साथ ले सकते हैं। I hope कि मेरी chyawanprash की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपका chyawanprash कैसा बना। मुझे आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। तो जुड़े रहिए paradise kitchen से ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।